उत्तर प्रदेश की सियासत में लगातार चर्चा का विषय बने हुए हैं आजाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आजाद। चंद्रशेखर आजाद ने एक बार फिर से उत्तर प्रदेश की योगी सरकार से मांग की है कि आखिरकार दलितों की हत्या उत्तर प्रदेश में कब तक ऐसे होती रहेगी। दरअसल हाल ही में देखा गया कि रामपुर के सलई गांव में कि एक दलित छात्र की हत्या हो गई। दरअसल मामला ये रहा कि यहाँ पर डॉक्टर अंबेडकर का बोर्ड लगाए जाने को लेकर बवाल मच गया, फायरिंग तक हुई और इस फायरिंग में एक दसवीं के छात्र की मौत हो गई, जिसके बाद से आजाद समाज पार्टी लगातार मोर्चा खोली हुई है। और इस बीच देखा जाए तो ना सिर्फ चंद्रशेखर आजाद बल्कि उनकी पत्नी vandana kumari भी मैदान में है। नमस्कार, मैं प्रांशी राठौर और आप देख रहे हैं NEXT9NEWS. दरअसल आपको बता दें कि चंद्रशेखर आजाद ने डंके की चोट पर अपनी बात रखी है और cm yogi adityanath से वह लगातार मांग करते हुए नजर आ रहे हैं। इस गोलीकांड के चलते उत्तर प्रदेश में अब सियासी सरगर्मियां तेज हो चुकी हैं। चंद्रशेखर आजाद जो दलित वोट बैंक को संभालते हुए नजर आते हैं, बहुजन समाज पार्टी के बाद यहां पर आजाद समाज पार्टी आती है जो दलितों का सहारा बनी हुई है। लेकिन अब देखा जाए तो आजाद जिस तरीके से मोर्चा खोले हुए हैं तो उनके साथ ही साथ यहां पर कदम ताल मिलाती हुई नजर आ रही हैं उनकी पत्नी vandana kumari. सोशल मीडिया पर वंदना काफी एक्टिव रहती हैं, आए दिन वह पोस्ट साझा करती हुई नजर आती हैं। जैसा कि हमने आपको बीती पिछली रिपोर्ट में बताया ही था कि चंद्रशेखर आजाद ने योगी सरकार से छह बड़ी मांगे की, तो वहीं उनकी पत्नी भी चुनौती देती हुई नजर आई हैं। इसके अलावा वह अन्य मुद्दों पर भी अपनी मांग रखती हुई नजर आई हैं। आपको जानकारी दे दें कि हाल ही में एक और पोस्ट सामने आया है। <clears throat> वंदना ने इस पोस्ट के जरिए एक बार फिर से अपनी बात रखी है। जानकारी दे दें कि चंद्रशेखर आजाद की पत्नी वंदना यहां पर साफ तौर पर चंद्रशेखर आजाद के आगामी कार्यक्रमों का अब यहां पर जानकारी देती हुई नजर आई है। दरअसल चंद्रशेखर आजाद जो नगीना लोकसभा सीट से चुनाव लड़ते हुए देखे जाएंगे और नगीना लोकसभा सीट से वह चुनौती देते हुए दिखाई दे रहे हैं। अभी से बार बार यही कहा जा रहा है कि akhilesh yadav ने बासठ लोकसभा सीटें अपने पास रखी हैं, लेकिन इन बासठ लोकसभा सीटों के अलावा बचती हैं अठारह सीटें और सत्रह सीटों पर कांग्रेस चुनाव लड़ेगी, तो वहीं एक सीट पर चुनाव लड़ते हुए देखे जाएंगे चंद्रशेखर आजाद और इसी वजह से वह नगीना की तरफ रुख कर रहे हैं। आपको जानकारी दे दें कि अब चंद्रशेखर आजाद जनसंपर्क करते हुए नजर आएंगे। एक मार्च यानी कि आज चंद्रशेखर आजाद नूरपुर में नुक्कड़ सभाएं करते हुए देखे जाएंगे और यहां पर दोपहर तकरीबन दो बजे सदनपुर पहुंचेंगे, तीन बजे नायला नंगला पहुंचेंगे और शाम पांच से छह बजे तक चहला पहुंचेंगे। चंद्रशेखर आजाद लोकसभा प्रत्याशी के तौर पर लगातार आगे हैं और ऐसे में यहां पर उनकी पत्नी ने यह जानकारी साझा की है। वह लिखती हैं कि आप सभी साथी सादर आमंत्रित हैं। साफ तौर पर वंदना यहां पर अपनी बात रखती हुई नजर आई है। अब आने वाले दिनों में देखना होगा कि चंद्रशेखर आजाद नगीना से वाकई में चुनाव अगर लड़ते भी हैं तो क्या जीत हासिल करते हुए वह नजर आएंगे, ये देखना काफी ज्यादा अहम होगा। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी की तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS.